नवस्कार हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है लाइफ सिटीज देखें बिहार बीजेपी ने आज एक बड़ा निर्मने लिया है आपको बता दे कि समराट चोधरी की कुरसी अब हरी सैनी को दे दी गई है आपको हम बता दे कि बिहार विधान परिशद के नेता प्रतिपक्ष बना दिये गए है हरी सैनी आपको बता दे कि बिहार बीजेपी के इस फैसले के बाद से बिहार में सियासत गर्मा गई है आपको बता दे कि सन ओफ मला खुद को कहने वाले मुकी सैनी ने भी अब इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है मुकेश सैनी ने बजापता सोशल मीडिया पर एक लंबा चोड़ा पोस्ट किया है और कई बातों का जिक्र किया है और इशारों इशारों में बड़ा तंस भी कसर है क्या कुछ कह रहे है मुकेश सैनी क्या है वो पोस्ट आईए आपको तफसील से इस रिपोर्ट में बताते हैं देखे मुकेव सेहनी ने Facebook पर पोस्ट कर लिखा है कि निशाद आरक्षन संकल पियातरा से घबराकर BJP ने आपको यानि कि हरी सेहनी जी को ये दायत्व दिया है ये आप भी भली भाती जानते हैं सेहनी ने BJP नेता को ये याद कराते हुए आगे लिखा है कि लेकिन साथ में ये भी याद रहे कि ये दायत्व जो आपको मिला है वो निशाद समाज की जागरती के वजह से मिला है इस बात का ध्यान रहे कि आप ऐसा कुछ ना करें जिसके कारण समाज के आरक्षन की लड़ाई खत्म हो सके आपको बता दें कि VIP सुप्रीमो मुके सेहनी ने उन्हें शपत की याद दिलाते हुए ये भी का है क्यूंकि आपने ईश्वर एवं अपने पूर्वजों को साक्षी मानकर शपत लीथी के विकाशील इंसान पाटी का हर निन्ने के आप साथ रहेंगे देखें आपको बता दें कि इसी के साथ साथ VIP सुप्रीमो मुके सेहनी ने एक विडियो भी डाला है और विडियो में आप साथ साथ देख सकते हैं कि कैसे हरी सेहनी जी VIP की सदस्ता ग्रहन कर रहे हैं और वो वीडियो भी आपको हम दिखाएंगे अपने एडिटर से कहेंगे कि एक बार वो आपको वो वीडियो दिखाएंगे यह की में कोल्वा स्वस्त मानसीफ्ता से विकासीर इंसान पार्टी विए पी की सदस्टा ग्रहन क्या हूं तथा पार्टी का उद्देश नियमापरी में विहित सर्कों से फुर्तव सहमत। यह कि मैं निरंतर पार्टी हित में पूरी निष्ठा और इमांदारी से कार्व करता रहूंगा। ऐसा कुछ अचानक नहीं करूंगा जिससे पार्टी के देश और छबी धुनियों को अगर ऐसा पाया जाता है तो पार्टी प्रवनुक अनुसासनात्मा करवाई करने हेत्व स्वतंत्रव सक्षम होंगे। यह कि मुझे पार्टी के सिर्ष नेत्रित्रित्रित्व के द्वारा विधान सभा की उमिदवारी सुंपी जाती हैं। और मैं विज़ाई होता हूं तो अपने बेतन के बश्चत पर्टी हित में विकासी निशान पार्टी वियापी के तोस में जमा करने हितू अध्वा समाद हित में खर्च करने को बद होंगा यह की विज़ाई होने के उपरांत विधायत को से संभावित विकास कार्ट के क्रम में सरकारी नियमों के अनुपालन के साथ साथ प्रधान कारणने के निर्देश के अनुरूप उत्रात मिक्ता दूंगा यह कि अपने पार्टी के सिर्देश ने तृट के हड्यक लोग खुल निर्देश का अनुपालन करूंगा और पार्टी उत्ठान के लिए निरंदर काज करते रहूंगा यह की विधायत को से मेरे विजय होने की उपरांत की जाने बाली विकास कार्ज में निवीदा मुक्त कार्ज को फोरकर अन्य सभी कार्ज में सिर्ष नित्रित के अनुरूप अपने पार्टी के कार्टा को प्राक्मिता दूंगा यह की किसी प्रश्चिति में पाठी के साथ रहूंगा त्याद पक्तल नहीं दूंगा यह की विद्डीत्त प्रश्चिति में भी प्रतेफ। प्रतेप्स प्रतेप्स समाज एवन पार्टी का अहित्त पक्स पार्ट नहीं परणवाई यह की पूर्ण स्वस्क मालसिक्ता से मैं बिना किसी दवाब भय के सपत ग्रहन कर रहा हूं कि अध्याई होकर आईए हम लोगा सभासी से पूरा पार्टी पूरा सिस्टम आपके साथ है अपार पहों से बिज़े लोगों कि आप आईए स्वागत देखिए अगर हम बात करें हरी सहनी जी की तो आपको हम याद दिला दें कि 2020 विधान सबा चुनाओ में बीजेपी और विआईपी गडबंधन में चुनाओ लड़ रही थी विआईपी के उरसे उन्हें केवटी से उमिदवार भी बनाया गया था हाला कि बाद में उनसे टिकेट वापस ले ली गए थी और केवटी से बीजेपी के टिकेट पर डॉक्टर मुरारी मोहंजा ने जीत हासल की थी 2020 में डॉक्टर मुरारी मोहंजा के लिए सीट छोडने वाले हरी सेहनी को पार्टी ने 2022 में बिहार वधान परशद में पारशद मनोनीत कर एनाम भी दिया था तो देखा आपने क्या कुछ कह रहे हैं मुकेश सेहनी आपने देखा कि किस तरह से उने सोशल मीडिया पर एक लंबा चोड़ा पोस्ट किया है एक वीडियो भी पोस्ट किया है और हरी सेहनी जी पर भी तंज कसा है और उन्हें वो भी दिन याद दिलाए है तो इस पूरे विजियो के बारे में आपकी क्या राय है कम्मिंट करके हमें जरूर बताईएगा तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Life Cities बहुत शुक्रिया